सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हां, bell icon दबाना ना भूलें।
अगर हम रीम की बात करें तो रीम क्या है? मैं जैसा हूँ। और क्लीम की बात करते हैं तो क्लीम हमारी ताकत। अगर आप देखते हैं कि मंत्र है ओम एम रीम श्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चई नमः, तो इस मंत्र में जो हमारे बीज मंत्र आए हैं, जैसे ओम का स्थान कहाँ है, एम का स्थान कहाँ है, रीम का स्थान कहाँ है, श्रीम का स्थान कहाँ है, क्लीम का स्थान कहाँ है, चामुंडाय विच्चई नमः। तो ये जो चामुंडाय विच्चई नमः हमने बोला है, यानी इन सारी शक्तियों के जागृत करने के बाद हमने चामुंडाय विच्चई यानी चामुंडा देवी को नमस्कार किया। तो आपने देखा है कि इस मंत्र के लिए एक माता के चित्र के नीचे जो दुर्गा माँ का एक आपने फोटो देखा है, तो अगर तस्वीरों में फोटो में देखा है तो वहाँ एक ट्रायंगल की आकृति में निर्माण यंत्र बना होता है। उस यंत्र के अंदर ओम एम रीम श्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चई नमः ये सारे शब्द वहाँ लिखे हैं। और वही अगर हम अपने सामने देखते हैं तो उसी रो में हमारे शरीर में कहाँ पर कौन सा मंत्र विद्यमान है, अगर हमें ये ज्ञात है तो हमारे शरीर की वही शक्ति जागृत होने लग जाती है। तो ये तो हमने की काली माँ का जो हमारा या माता के स्वरूप से हमने जो मंत्र की सिद्धि करें तो उसके लिए जो मंत्र दिया गया है उसको जपने का एक तरीका। तो इस मंत्र से कैसे हमारे Nodal Points जागृत होते हैं ये मैंने उदाहरण के रूप में आपको बताया। अगर हम और बाकी के मंत्र करते हैं तो बहुत सारे ऐसे बीज मंत्र हैं जो हमारे शरीर में हमारे वाणी के द्वारा उच्चारण करते ही उसके जो उच्चारण से जो हमारी शरीर से जो उच्चारण में ताकत लगती है वो उस मंत्र की शक्ति को जागृत करता है, एक्टिव करता है। जैसे अगर आप लोहे पे चोट मारते हैं तो जो आवाज़ होती है उस वो आवाज़ गूंजती है। ऐसे ही जब हम अपनी वाणी से उस मंत्र के स्थान पर चोट करते हैं तो उसको चोट करते ही उसकी तरंग हमारे शरीर से आंतरिक और बाह्य रूप से कार्य करती है। अब यही जो है हमारी दैवी शक्तियों को भी जागृत करती है।